लालकुआं में बेटी की सगाई के लिए लगाए जाने वाले टेंट के पाइप को छत पे चढ़ाते समय हाईटेंशन लाइन के संपर्क में आने से आठ बच्चे झुलस गए, जिसमें पांच बच्चे गंभीर रूप से झुलस गए, जिन्हें हल्द्वानी अस्पताल को रेफर कर दिया गया है। आज लालकुआं वार्ड नंबर छह में व्यापार मंडल के पूर्व अध्यक्ष अशोक अग्रवाल के मकान में किराए पर रहने वाली महिला बबीता पत्नी मुनेश की बेटी ज्योति की आज सगाई है। उसका विवाह उत्तर प्रदेश के सहारनपुर निवासी युवक से तय हुआ है, जिसकी तैयारियों में परिवार के बच्चे टेंट के लोहे के पाइप छत में चढ़ा रहे थे। तभी एक पाइप मकान के पीछे से गुजर रहे रेलवे के हाईटेंशन लाइन के संपर्क में आ गया, जिसके चलते छत पे मौजूद आधा दर्जन बच्चे करंट के शिकार हो गए। गंभीर रूप से जख्मी पांच बच्चों को क्षेत्र के समाज सेवी एवं पुलिस द्वारा तत्काल घर के पड़ोस में स्थित क्लिनिक में ले गए, जहां प्राथमिक उपचार के पश्चात पांच बच्चों को हल्द्वानी रेफर कर दिया गया, जबकि मामूली रूप से संपर्क में आए तीन बच्चे स्वस्थ हैं।
कुछ उनका कोई घरेलू कार्यक्रम था, उसमें टेंट लगा रहे थे। तो जो टेंट है वो वो लोहे का था, उसमें ऊपर हाई टेंशन तार थी, तो उसमें कुछ बच्चे उसकी चपेट में आए हैं। प्रभारी निरीक्षक हमारे कोतवाली लालकुआ मौके पर गए थे। उसमें जिसको ज़्यादा करंट लगा उसको एस टी एच रेफर किया गया है और एस टी एच में भर्ती करा दिया है।
तो।
बिल्कुल प्रभारी निरीक्षक कोतवाली के नेतृत्व में यहाँ की टीम अलर्ट है और कई सारे अच्छे काम कर रहे हैं, लगातार शराब पकड़ रहे हैं और जो भी सूचना मिल रही है उस पर त्वरित कार्रवाई की जा रही है। और ये भी उसका एक उदाहरण है कि जैसे ही इनको सूचना मिली, ये स्वयं मौके पर पहुंचे और इन्होंने तत्काल राहत और बचाव कार्य किए और जो हॉस्पिटल जाने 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 चाहिए थे उनको हॉस्पिटल भिजवाया।